नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel RBC with HSM के अंदर। इससे पहले भी मैंने वैदिक विधियों से संख्याओं के वर्ग कैसे ज्ञात किए जाएंगे, उनके घन कैसे ज्ञात किए जाते हैं, काफ़ी वीडियोस में अपलोड ही कर चुका हूँ। जिसमें कक्षा टेंथ के अंदर ही प्रश्नावली एक पॉइंट एक और एक पॉइंट दो वो बढ़िया तरीके से मैंने एक्सप्लेन करके वीडियो अपलोड ही कर दिए हैं, ठीक है, उनके। और आज का जो टॉपिक है हमारा वो वैदिक विधियों से वर्गमूल ज्ञात करना, यानी वर्ग ज्ञात करने की सारी विधियां मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं, ठीक है, उनकी वीडियो भी मैं अपलोड कर चुका हूं। अब जो हमारा टॉपिक चल रहा है वो वैदिक विधियों से बड़ी से बड़ी संख्याओं का वर्गमूल कैसे ज्ञात किया जाता है उसका स्टार्ट हो गया अब, ठीक है। तो हमारे पास प्रश्नावली है एक पॉइंट तीन, कक्षा टेंथ है हमारे पास। और वैदिक विधियों से जब भी वर्गमूल ज्ञात करेंगे तो हमारी कक्षा टेंथ के अंदर केवल दो विधियां दे रखी हैं। पहली विधि देखो कौन सी हमारे पास ही, भाग विधि, ठीक है, और दूसरी विधि हमारे पास ही द्वंद्व योग विधि। तो दोनों विधियों से मैं आपको बड़ी से बड़ी संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात करना समझाऊंगा। वीडियो पर बने रहें। अगर आप लोगों ने वीडियो पूरा देखा तो आपको पूरी चीज़ बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन हो जाएगी। और ये जितने भी क्वेश्चन है हमारे पास, देखो इधर ये, इन सभी क्वेश्चनों पर हम प्रैक्टिस ही करने वाले हैं, तो आप थोड़ा ध्यान दीजिए। ध्यान दोगे, ध्यान देकर करोगे तो आपको सारी चीज़ बढ़िया तरीके से समझ में आ जाएगी। देखिए जैसा कि मैंने बताया, वर्गमूल ज्ञात करने की दो विधियां दे रखी है टेंथ में। पहली विधि हमारे पास है भाग विधि और दूसरी विधि हमारे पास है द्वंद्व योग विधि। और दोनों ही विधियों से मैं आपको इन संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात करना समझाने जा रहा हूँ, ठीक है। वह कैसे ज्ञात किया जाएगा, उसका मेथड क्या होगा, तो आप देखते रहिए बढ़िया तरीके से। इसमें जो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर एक, उसके अंदर देखो आपको इक्कीस और सोलह, इसका वर्गमूल ज्ञात करना है भाग विधि से। कौन सी विधि से ज्ञात करना है? भाग विधि से ज्ञात करना है। लेकिन इससे पहले आपको पूर्ण वर्ग संख्याओं के बारे में जानकारी होनी चाहिए। पूर्ण वर्ग संख्याएं होती क्या है? पूर्ण वर्ग संख्याएं, पूर्ण वर्ग संख्याएं क्या होती हैं? पूर्ण वर्ग संख्याएं वह संख्याएं होती हैं जिनका वर्गमूल एक पूर्ण संख्या अर्थात पूरी संख्या हो। जैसे जैसे मान लीजिए आप चार, एक ले लीजिए, फिर चार, फिर नौ, फिर सोलह, फिर पच्चीस, फिर छत्तीस, फिर उनचास, फिर चौंसठ, ठीक है, फिर इक्यासी और फिर सौ। ऐसे बहुत सारी संख्याएं होती हैं। अब इनका वर्गमूल निकालते हैं हम। इनका वर्गमूल निकालेंगे तो क्या आएगा? एक। चार का वर्गमूल कितना होता है? चार का वर्गमूल हो जाएगा दो। नौ का वर्गमूल कितना होता है? तीन। ठीक है, ऐसे होता है हमारे पास। अगर हम चार का वर्गमूल निकाल लेते हैं तो कितना होगा? चार। ठीक है, पाँच का वर्गमूल निकाल लेते हैं तो कितना होगा? पच्चीस का वर्गमूल पाँच। ऐसे ही अगर हम छः का वर्गमूल निकालते हैं तो कितना आ जाएगा? छः आ जाएगा। ठीक है, और ऐसे हम सात का वर्गमूल निकालते हैं तो सॉरी उनचास का वर्गमूल निकालेंगे तो कितना आएगा हमारे पास ही? सात का स्क्वायर। ठीक है, चौंसठ का वर्गमूल निकालेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास ही? आठ। और ऐसे ही हम अगर सौ का वर्गमूल निकालते हैं तो दस आ जाएगा हमारे पास। कितना आ जाएगा? दस। यानी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ का स्क्वायर यहाँ भी ले लीजिए। ठीक है, नौ, दस, ये सारी की सारी क्या है हमारे पास? ये पूर्ण वर्ग संख्या है। अर्थात ऐसी संख्याएं जिनका वर्गमूल एक पूर्ण वर्ग संख्या हो या पूरी संख्या हो, पूर्ण संख्या हो, ठीक है, वो सारी की सारी क्या है? पूर्ण वर्ग संख्याएं कहलाती हैं। ये सारी की सारी पूर्ण वर्ग संख्याएं, ये वाली, इनका वर्गमूल क्या है? एक पूर्ण संख्या है। तो ये सारी की सारी क्या है हमारे पास? ये पूर्ण वर्ग संख्या है। ठीक है, एक चीज़ आपके समझ में आ गई। अब आ जाइए आप सवाल के अंदर। भाग विधि से आपको कौन सी विधि लगानी है हमें? पहले भाग विधि। ठीक है, भाग विधि से पहले हमें संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात करेंगे। क्वेश्चन नंबर एक है हमारे पास। तो अब पहले देखिए, इकाई के अंकों से हम दो दो अंकों के जोड़े बनाते हैं इसके अंदर। भाग विधि में क्या करते हैं? इकाई के अंकों से, इकाई के अंक से दो दो अंकों के जोड़े बनाते हैं। इधर से बन गया जोड़ा, इधर से भी बन गया जोड़ा, दो जोड़े बन गए। यानी इक्कीस सोलह, दो हज़ार एक सौ सोलह का जब वर्गमूल निकालेंगे तो उसमें दो अंक होंगे। कितने अंक हो जाएंगे हमारे पास? ही दो अंक हो जाएंगे। कैसे ज्ञात करेंगे? देखो यहाँ देखिए, स्टार्ट यहाँ से करेंगे। ये जो इक्कीस है, इक्कीस से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या कौन सी हमारे पास ही? सोलह। कौन सी है? सोलह। तो सोलह जस्ट इसके नीचे लिख देंगे हम। सोलह कहाँ लिखेंगे? जस्ट इसके नीचे। ये लिख दिया मैंने। सोलह का वर्गमूल क्या होता है? चार। कितना होता है? चार। सोलह का वर्गमूल कितना हो गया? चार। आगे समझ में? अब ये चार का भाग देंगे, यानी जो भाजक होगा हमारे पास संशोधित भाजक वो चार हो जाएगा, तो भागफल में भी क्या आ जाएगा? चार आ जाएगा हमारे पास। अब जिसका भाग देते हैं उसको यहाँ पर जोड़ते हैं।
गुणा करके तो यहाँ लिख दिया हमने, वही बात है, ठीक है। और जोड़ते यहाँ पर है, चार और चार कितना हो गया हमारे पास ही? आठ। प्लस कर लो, वो बेस्ट रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है। अगर आप लोग गुणा लिखना चाहो तो गुणा भी लिख सकते हो, क्योंकि योगफल तो यहाँ लिखा जाएगा और इन दोनों का गुणनफल यहाँ लिखा जाता है, ठीक है। तो मल्टीप्लाई लिख देता हूँ, क्योंकि वैदिक गणित के अंदर हमारे पास यहाँ गुणा में ही है, ठीक है। देखो फिर आगे, चार और चार कितना हो गया, यहाँ तो हो गया हमारे पास ही आठ, ठीक है। और यहाँ इक्कीस में से सोलह घटा देंगे तो हमारे पास कितना आ गया, पाँच। और इस विधि के अंदर क्या होता है, पूरा जोड़ा का जोड़ा ही उतरता है, यानी पूरा सोलह आएगा। अब अगला जो अंक होगा वो क्या हो जाएगा, सोलह, यानी पूरी संख्या उतरेगी इसके अंदर। फिर आपको 516 में भाग देना है किसका, आठ का, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखो चार और चार क्या आठ आ गया था हमारे पास, तो ये तो है भाजक, क्या है हमारे पास ही भाजक। लेकिन हमें ज्ञात करना है संशोधित भाजक, कि वास्तव में किसका भाग देना है, संशोधित भाजक ज्ञात करना है। और संशोधित भाजक ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, देखो यहाँ पर हम संख्या रख रख के देखेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ऐसे रख रख के देखेंगे। तो मैं यहाँ पर देखो चार रख के देख रहा हूँ, कितना रखे क्यों, चार। अगर मैं यहाँ चार रख देता हूँ, समझना आप देखो, अगर मैं यहाँ चार रख देता हूँ, आठ के आगे चार रख दिया मैंने यहाँ पे, कितना रखा चार, तो मुझे चार से गुणा भी करना होगा इनको। चार चौक कितना हो गया सोलह, सोलह का छः हासिल का एक, चार बत्तीस और एक तैंतीस। अभी तीन सौ छत्तीस तो बहुत छोटी संख्या है पाँच सौ सोलह से, तो फिर क्या करेंगे हमें चार ना रख कर करना बता रहा हूँ आपको कैसे करना है आपको, ठीक है। फिर बाकी के सवालों पर प्रैक्टिस करेंगे ऐसे ही। ये छः रख देता हूँ, कितने रख दिए मैंने, छः, छः चिंग छत्तीस, छत्तीस के कितने हो गए छः, हासिल के तीन, छः अट्ठे अड़तालीस, अड़तालीस कितने, अड़तालीस और तीन कितना हो गया इक्यावन, ये हो गया हमारे पास पाँच सौ सोलह। यानी मुझे यहाँ अगर मैं यहाँ छः रखता हूँ तो इसको छः से मुझे मल्टीप्लाई भी करना होगा और इनका गुणनफल आ जाएगा हमारे पास यहाँ पर कितना आ गया पाँच सौ सोलह। और सेकंड में देखो मैंने इसके आगे क्या रखा है छः छः, यानी इक्कीस सोलह, इसका जो वर्गमूल निकल कर आएगा हमारे पास ही वो छियालीस निकल कर ही आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको बड़ी से बड़ी संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात करना है, मैं सिखा रहा हूँ, आप प्रैक्टिस करती जाइए, साथ ही साथ आपको बढ़िया तरीके से आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक हो गया हमारे पास। अब क्वेश्चन नंबर दो में चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर दो में क्या है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो के अंदर आपको बयालीस और पच्चीस इसका वर्गमूल याद करना है। तरीका वही होगा, दो दो के जोड़े बना लिए हमने अंकों के, ये जोड़े बन गए हमारे पास। बयालीस से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या कितनी होती है? छत्तीस, ये छत्तीस लिख दिया। छत्तीस का वर्गमूल कितना होता है? ये छः लिख दिया हमने, छः लिख दिया तो छः यहाँ पर आया तो छः यहीं पर आएगा, छः यहीं से जुड़ जाएगा। क्या होगा? जुड़ जाएगा, ठीक है। अब देखो छः और छः योगफल तो यहाँ पर आ जाएगा, कितना? बारह, ठीक है। और इनका गुणनफल यहाँ पे है ऑलरेडी हमारे पास, बयालीस में छत्तीस गया कितना बच जाएगा? छः, पूरा जोड़ा उतरेगा दो और पाँच। अब यहाँ पर हमें ऐसी संख्या यानी बारह के बाद ऐसी संख्या रखनी है कि जिनको गुणा करने पर, उसी को गुणा करने पर 625 आई है, इससे छोटी संख्या है। अगर हम रख देते हैं बारह के आगे पाँच रख देते हैं और पाँच से गुणा कर देते हैं तो पचम पच्चीस, पच्चीस के पाँच, पच्चीस के पाँच, या आप ऐसे कह सकते हैं एक सौ पच्चीस को पाँच से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा? एक सौ पच्चीस को पाँच से गुणा करेंगे तो हमारे पास छः सौ पच्चीस निकल कर आ जाएगा, ठीक है। और ये पूरा पूरा भाग चला जाएगा। और हमने लास्ट सेकंड स्टेप में देखो पाँच रखा है यहाँ पर, तो भागफल में क्या रख देंगे? पाँच, यानी बयालीस पच्चीस का अगर हम वर्गमूल निकालते हैं तो हमारे पास कितना आ जाएगा? पैंसठ निकल कर आ जाएगा। ऐसे अगले सवाल में चलते हैं। देखिए अगला सवाल क्या कह रहा है हमसे, क्वेश्चन धीरे धीरे क्या टफ होते जाएंगे, ये तो बिल्कुल ईजी थे। अगर आप लोगों ने मेथड समझ लिया तो चाहे सवाल छोटा हो चाहे बड़ा हो, दोनों प्रकार के सवाल आप आसानी से निकाल सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन के अंदर हमारे पास है अड़सठ और नवासी। तरीका वही है हमारे पास, तरीका वही है, ये दो दो के जोड़े बना लिए हमने। अड़सठ से छोटी पूर्ण संख्या क्या होती है? चौंसठ, ये चौंसठ लिख दी। चौंसठ का वर्गमूल कितना होता है? आठ, आठ यहाँ लिखा है तो आठ हम वापस लिखेंगे, ठीक है। आठ आठ यहाँ तो कितना हो गया? सोलह, और यहाँ अड़सठ में से चौंसठ घटा दिया तो कितना आ गया? चार, बाकी पूरा जोड़ा उतरता है एट नाइन, ये आ गया हमारे पास। अब सोलह है, सोलह के आगे कौन सा अंक रखें कि उसी को गुणा करने पर, यानी जैसे मान लीजिए एक रखा तो एक से गुणा करना होगा, अगर मैंने यहाँ दो रखा तो दो से गुणा करना होगा, अगर मैंने यहाँ तीन रखा तो तीन से गुणा करना होगा, अगर मैंने यहाँ चार रखा सोलह के आगे, ठीक है, तो चार से गुणा करना होगा मुझे।
ठीक है, अगर मैंने यहाँ तीन रखा तो तीन से मल्टीप्लाई करना होगा मुझे ऐसे, तो तीन तिया कितना होता है नौ, तीन छः कितना होता है अट्ठारह, और तीन एकम तीन, तीन और एक कितना हो गया चार, फोर एटी नाइन आ गया हमारे पास। यानी यहाँ पर हमें तीन रखना होगा। आठ का भाग दिया तो कितना, पहला अंक तो आठ है और दूसरा अंक कितना हो गया तीन, तीन है हमारे पास। ये लीजिए, इनको मल्टीप्लाई किया हमने, एक सौ तिरसठ को तीन से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया था फोर एटी नाइन, चार सौ नवासी, यानी हमारे पास ही छः हज़ार आठ सौ नवासी। ठीक है, इसका वर्गमूल कितना आ गया तिरासी, ये निकल कर आ जाएगा इसका आंसर। फिर अगले क्वेश्चन में आ जाइए, क्वेश्चन नंबर है चार, क्वेश्चन नंबर फोर, ये रहा हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर। अब देखो चार चार अंकों की संख्या को वर्गमूल निकाल रहे थे हम पाँच की, छः की, सात की, आठ की बड़ी से बड़ी संख्याओं का वर्गमूल हमें निकालना देखेंगे। देखो अब हमारे पास इसके बाद में है पाँच नौ ज़ीरो चार नौ, ये संख्या हमारे पास, इसका हमें वर्गमूल ज्ञात करना है। दो दो के जोड़े बना लेंगे। देखो पहला जोड़ा, दूसरा जोड़ा और ये तीसरा, तीन जोड़े बन गए। इसका मतलब है इसके वर्गमूल में ये जो संख्या है हमारे पास, इस संख्या के वर्गमूल में तीन अंक होंगे हमारे पास। कितने डिजिट होगी? तीन डिजिट होगी। ठीक है, हाँ। तो पाँच से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या कौन सी होती है? चार। चार का वर्गमूल क्या होता है? दो। दो यहाँ लिखा, वर्गमूल में कितना आएगा? दो। आगे हमारे पास वर्गमूल का पहला अंक आ गया। ठीक है, फिर यहाँ तो जुड़ जाएंगे, ये कितनी हो गई? चार, और पाँच में से चार गया एक, पूरा जोड़ा उतरेगा इसके अंदर, यानी वन, आ, वन तो है हमारे पास, नाइन ज़ीरो, ये पूरा उतर गया हमारे पास। अब जो भाग देना है आपको वो एक सौ नब्बे में देना है, और किसका देना है? देखो चार के आगे कौन सा अंक रखें हम, अगर हम इकतालीस रखते हैं ऐसे तो एक से गुणा करना होगा, ये तो बहुत छोटी संख्या है। फिर ये भी बहुत छोटी संख्या है, भैया सी आएगी। फिर हमें तीन रखें, तीन तीन और तीन चौक बारह, और अगर हम चार रखें तो ऐसे देखो चार चौक सोलह, सोलह का छः, और चार चौक सोलह और एक सत्रह, एक सौ छिहत्तर, ये हो गया। तो मुझे एक सौ छिहत्तर से ही लग रहा है, बाकी देख रख के देख लेते हैं। और पैंतालीस और पाँच, ये तो बड़ा हो जाएगा। ठीक है, तो ये बेस्ट है हमारे पास, यानी मैंने चार रख लिया यहाँ पे, कितना हो गया ये चवालीस। चार रखा है तो उसको चार से मल्टीप्लाई भी करेंगे, और मल्टीप्लिकेशन जो होगा हमारे पास इसका गुणनफल जो होगा उस यहाँ लिखा जाएगा। कितना है हमारे पास? एक सौ छिहत्तर।
ये एक सौ छिहत्तर आ गया, ठीक है। फिर इसमें से घटाएंगे, माइनस कर देंगे इसको, जैसे ये माइनस हुआ हमारे पास दस, देखो जीरो में से छः नहीं जाएगा, हासिल ले लिया, दस में से छः के कितने बचेंगे, चार आ जाएंगे हमारे पास। फिर ये आठ रह जाएगा, आठ में से सात के कितना बचेगा, एक आ गया हमारे पास। यानी एक सौ नब्बे में से एक सौ छिहत्तर माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा। ओके, फिर अगला फिर वही जोड़ा उतरता है पूरा का पूरा, यानी फोर नाइन, ये पूरा का पूरा उतर गया हमारे पास। और यहाँ पे जुड़ती है संख्याएं, चार और चार कितनी हो गई, आठ, और ये चार है हमारे पास। अब आपको चौदह सौ उनचास, ठीक है, चौदह सौ उनचास में भाग देना है, चौदह सौ उनचास में भाग देना है किसका, संशोधित भाजक का। तो वो कैसे ज्ञात करेंगे, देखो चौदह सौ उनचास यानी इसकी पहली डिजिट क्या है, चार, तो अगर एक रखते हैं तो चार सौ इक्यासी, एक से गुणा करेंगे तो वही आएगा। दो रखते हैं, चार सौ बयासी को दो से गुणा करेंगे तो चार दूना आठ, आठ सौ के लमसम आएगा, ठीक है। सोच के देख लेंगे हम, उसी के अनुसार करेंगे। अगर हम तीन रख लेते हैं, चार तीन बारह, अगर चार रखते हैं तो चार चौक सोलह हो जाएगा, बड़ी संख्या आ जाएगी। तो यहाँ तीन रख के देखते हैं क्या आएगा हमारे पास, फोर एट थ्री और ये थ्री, ऐसे रखते हैं, ठीक है। मल्टीप्लाई करके देखते हैं, तीन तिया कितना हो गया, नौ हो गया हमारे पास, ठीक है। फिर तीन अट्ठे चौबीस, चौबीस का चार हो गया, हासिल के दो, तीन चौक बारह और दो कितना हो गया, चौदह, चौदह सौ उनचास आ गया ना हमारे पास। यानी हमें यहाँ तीन रखना होगा। चार सौ तिरासी को मल्टीप्लाई करेंगे तीन से तो कितना आएगा, चौदह सौ उनचास, ये आ गया हमारे पास। और यहाँ देखो फर्स्ट पे हमारे पास क्या था, दो, दो लिख दिया हमने। फिर सेकंड में हमने चार रखा था इसके आगे, ये चार आ गया हमारे पास। और थर्ड में हमने तीन रखा था तो ये तीन आ गया, यानी दो सौ तैंतालीस। यानी हमारे पास ही उनसठ हज़ार उनचास का जब वर्गमूल निकालेंगे तो हमारे पास वर्गमूल में कौन सी संख्या निकल कर आएगी, दो सौ तैंतालीस। ओके, फिर अगले क्वेश्चन में आ जाइए, क्वेश्चन नंबर पाँच में। क्वेश्चन नंबर पाँच, भाई आ, अगर आपको बढ़िया तरीके से आ गए तो इसमें फटाफट फटाफट जल्दी जल्दी प्रैक्टिस करेंगे हम, ठीक है। भाई स्टार्टिंग के अंदर आपको मैंने बहुत समझा दिया ये, अब इस पर जल्दी से जल्दी प्रैक्टिस करेंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच, बारह तिरपन सोलह। अब हमारे पास है बारह तिरपन और सोलह, इसका वर्गमूल याद करेंगे।
ये लीजिए, जोड़े बना लिए हमने। कितने जोड़े बन गए? तीन। तो इसके वर्गमूल में कितने अंक होंगे हमारे पास? तीन अंक हो जाएंगे हमारे पास। बारह से छोटी पूर्ण संख्या नौ होती है हमारे पास, कितनी है? नौ। नौ का वर्गमूल कितना होता है? तीन। तो भागफल में पहला अंक क्या आएगा? तीन। तीन यहाँ पर क्या होगा? यहाँ तो जुड़ जाएगा, तीन और तीन कितने आ जाएंगे? छः। और तीन और तीन कितना, तीन को तीन से गुणा किया तो नौ, नौ यहाँ पर आ गया हमारे पास। बारह में से नौ के कितने बचेंगे? तीन। ठीक है, और पूरा जोड़ उतार देंगे ये वाला तिरपन। ये लीजिए, अब यहाँ पर छः हमारे पास, छः के आगे जो संख्या रखेंगे हम उसी से गुणा भी करेंगे और उसका जो गुणनफल है हमारे पास वो तीन सौ तिरपन के या तो बराबर आ जाए या उससे छोटा आना चाहिए। तो रख के देखते हैं, एक रखने का कोई फ़ायदा नहीं, दो रखने का, तीन रखने का, तीन चिंग अट्ठारह, तीन रखने का कोई फ़ायदा नहीं है, चार पाँच छः और छः रख के देखते हैं। ठीक है, लेकिन छः चिंग छत्तीस हो जाएगा, तो आप पाँच रख के देख लो एक बार। ठीक है, पाँच रख के देख लेते हैं। पचम पच्चीस, पच्चीस के पाँच हासिल के दो, पाँच छः का तीस और दो बत्तीस, तीन सौ पच्चीस। पाँच रखा तो हमारे पास तीन सौ पच्चीस आ गया। अगर हम छः रखते हैं तो ढाई को छः चिंग छत्तीस हो जाएगा, संख्या तो वैसे ही बड़ी हो गई हमारे पास। ठीक है, और तीन सौ पच्चीस जो है हमारे पास तीन सौ तिरपन से छोटा भी है, तो फिर ये रख लेंगे पाँच, यही आ जाएगा हमारे पास। और गुणनफल क्या? तीन सौ पच्चीस, ये तो जुड़ जाएगा, पाँच और पाँच के साथ दस, दस का ज़ीरो, और ये कितना हो गया हमारे पास? एक जुड़ गया तो सात। ठीक है भाई, पाँच और पाँच दस, दस का जीरो और छः और ये कितना हो गया? सात हो गया हासिल के। यहाँ तो जुड़ जाती हैं संख्याएं। ठीक है, अब तीन में से पाँच नहीं जाता, तेरह में से पाँच गए तो कितने आ जाएंगे? आठ। ठीक है, और यहाँ चार में से दो गया तो दो, फिर अगले पूरे सोलह के सोलह उतरेंगे, ये उतार दिए हमने। और यहाँ पर पाँच था तो ये पाँच आ गया। ओके, अब यहाँ पर सत्तर है हमारे पास और यहाँ पर अट्ठाईस सौ सोलह यहाँ पर, यानी इस सत्तर के आगे ऐसी कौन सी संख्या रखें कि अट्ठाईस सौ सोलह में पूरा पूरा भाग चला जाए। बिल्कुल इजी है। अगर हम यहाँ पर चार रखते हैं, चार गुणा करके देख लो, चार चौ कितना हो रहा है? सोलह, और चार सत्ते कितना हो रहा है? अट्ठाईस। ये लीजिए, भागफल में आ गया चार। ठीक है, यानी जब हम कितना है हमारे पास ये? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख। अब देखो लाख वाली संख्याओं का वर्गमूल निकालना कितना इजी हो गया हमारे पास, ठीक है। जब हम बारह तिरपन सोलह इसका वर्गमूल निकालेंगे तो हमारे पास इसके वर्गमूल में क्या आएगा? तीन सौ चौवन। ओके, आ गया समझ में। चलते हैं फिर अगले सवाल के अंदर। क्वेश्चन नंबर आ जाएगा हमारे पास ही सिक्स। सवाल धीरे धीरे बड़े होते जाएंगे हमारे पास, तो समझते जाइए आप। Question number six, question number six के अंदर देखो ये वाली संख्या हमारे पास सोलह सत्तानवे चौवालीस, सोलह सत्तानवे और चौवालीस। ये लीजिए जोड़े बन गए दो दो के, दो दो अंकों के जोड़े बन गए, तो इसका मतलब कितना है, कितने जोड़े बने? तीन जोड़े बन गए, तो इसके वर्गमूल में कितने अंक होंगे? तीन अंक होंगे। सोलह तो खुद क्या है, एक पूर्ण वर्ग संख्या है, तो सोलह आ जाएगा यहाँ पे। सोलह का वर्गमूल क्या होता है? चार, यहाँ चार, तो यहाँ भी कितना आ गया? चार। ये लीजिए चार चार कितना हो गया, यहाँ आठ हो गया, और यहाँ जीरो आएगा तो जीरो लिखेंगे नहीं, तो अगले अंक उतार देंगे नाइन और सेवन। नाइन सेवन रखेंगे तो फिर हमें यहाँ पर देखो नाइन सेवन में भाग देना है, तो यहाँ पर हम एक ही रख सकते हैं, अगर दो रखते हैं तो उससे ज़्यादा हो जाएगा। ये लीजिए एक रखेंगे तो क्या आएगा, वो एट्टी वन आ जाएगा। इन दोनों को जोड़ देंगे, एक अरे कितना हो गया दो, बाकी एट्टी है हमारे पास, ये एट है हमारे पास, एट्टी वन है भाई ये, तो ये वन और वन टू हो गया, और बाकी एट ऐसे कैसे हो गया हमारे पास। फिर नौ में से सात, नौ सॉरी सात में से एक गया कितना आ जाएगा छः, और नौ में से आठ गया कितना आ गया, एक आ गया, यानी सोलह आ गया। अब पूरा जोड़ उतरेगा ये चौवालीस, ये लीजिए सोलह चौवालीस। अब यहाँ भी रख दें हम कितना, सोच के रखेंगे संख्या, यहाँ पे चार आ रहा है एका एक अंक, ठीक है, तो यहाँ भी उसी के अनुसार चार आना चाहिए। तो चार चौक सोलह होता है हमारे पास, सोलह नहीं आएगा, और अंटी अंटी चौंसठ, बाकी अंटी चौंसठ तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। हमें चाहिए जस्ट दुगना चाहिए, तो दो रख लेते हैं ना, ये लो करके देख लेंगे गुणा, क्या दिक्कत है बताओ। दो दूना चार, ये चार हो गया, दो दूना चार, ये चार हो गया, और दो अट्ठे सोलह, ये सोलह हो गया। आ गया, बिल्कुल ईजी था, बिल्कुल ईजी ईजी है भाई, सवाल बड़े नहीं है, टफ नहीं है, ईजी है बिल्कुल। तो यहाँ देखो पहली बार हमने भाग दिया था चार का, चार लिख दिया, फिर एक रखा था तो एक आ जाएगा, फिर ये दो रखा था हमने साथ में संख्या के दो रख दिया तो ये दो, यानी चार सौ बारह। जब हम सोलह सत्तानवे चवालीस का वर्गमूल निकालेंगे तो हमारे पास चार सौ बारह निकल कर ही आ जाएगा। कितना आ जाएगा? चार सौ बारह। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन में आ जाइए, आठ ही क्वेश्चन है, आज आठ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है।
आज जो प्रैक्टिस होगी हमारी वो केवल आठ क्वेश्चनों पर होगी, ओके। और जब भी आप मैथ पढ़ो, ठीक है, वीडियो पर आओ मैथ के, तो आप कॉपी और पेन लेकर आए ताकि आप भी साथ के साथ ही इन क्वेश्चनों पर प्रैक्टिस ही कर सको। क्योंकि गणित है, गणित तो प्रैक्टिस मांगती है, आपको बार बार प्रैक्टिस करनी है, बार बार रिमेंबर करना है, ठीक है, याद करना है, तभी चीज़ें आएंगी आपको। नहीं तो आप आज समझोगे परसों भूल जाओगे, क्या मतलब है। इससे अच्छा है आप ही कॉपी पेन लेकर आए और साथ के साथ प्रैक्टिस ही करें। क्वेश्चन नंबर सात में देखो, बारह पैंसठ छः सौ पच्चीस, एक अंक और बढ़ गया, बारह पैंसठ छः सौ पच्चीस, ये लीजिए, इसका वर्गमूल आपको ज्ञात ही करना है, ये लीजिए। और ये क्वेश्चन नंबर कौन सा था, सातवां, ये लीजिए, क्वेश्चन नंबर कौन सा है, सातवां। वही जोड़े बना लेंगे पहले, एक दो तीन, ये लीजिए, इसमें तो चार जोड़े बन गए, इसका मतलब है इसके वर्गमूल में चार अंक होंगे हमारे पास। देखो कैसे, ये लीजिए, ये जोड़ा है यहाँ पर एक, ठीक है, इधर दो दो के अंकों के बन गए, लेकिन यहाँ पर एक रह गया, तो इसके ये भी एक जोड़ा ही है, एक अंक का, ठीक है, ऐसे रख लेंगे इसको। हाँ, एक क्या है हमारे पास, एक खुद एक पूर्ण वर्ग संख्या है भाई, एक का वर्गमूल एक होता है तो एक खुद एक ही पूर्ण वर्ग संख्या होती है। तो क्या करेंगे, एक रख देंगे यहाँ पे, एक का वर्गमूल एक, यहाँ भी एक, एक रे कितना, यहाँ तो क्या करेंगे जोड़ेंगे, एक और एक कितना, दो, कितना हो गया हमारे पास ये दो हो गया। और यहाँ भी क्या जाएगा एक, यहाँ तो जुड़ा था, यहाँ घट जाएगा, एक में से एक गया जीरो आ गया हमारे पास, जीरो लिखेंगे नहीं, पूरा जोड़ा उतार देंगे ये छब्बीस वाला जोड़ा उतर गया पूरा, छब्बीस का छब्बीस। अब इसमें भाग देंगे छब्बीस के अंदर, अगर मैं यहाँ दो रख देता हूँ तो चौवालीस हो जाएगा, अगर दो रख के गुणा कर दूंगा तो चौवालीस हो जाएगा ये, बाईस का दुगना कितना हो गया चौवालीस, इसलिए मुझे यहाँ एक ही रखना होगा ताकि इससे छोटा है हमारे पास। ये लीजिए, इक्कीस को एक से गुणा किया तो कितना आएगा, इक्कीस ही आएगा भाई। ये लीजिए, वापस एक आ गया। अब छब्बीस में से इक्कीस गया तो कितना बच जाएगा, ये पाँच रह गए हमारे पास, फिर ये पूरा जोड़ा उतर जाएगा छप्पन वाला, आ, हाँ ये छप्पन वाला जोड़ा उतर गया। अब ये लीजिए, यहाँ पे जुड़ जाएगा एक और एक दो, तो ये कितने हो गए, बाईस हो गए हमारे पास। कितने हो जाएंगे ये हमारे पास ही बाईस ही हो जाएंगे। अब आपको यहाँ पर बाईस के जस्ट इधर ऐसी संख्या रखनी है यहाँ पर कि उसको गुणा करने पर, उस संख्या को रखने पर, इस पूरी संख्या को गुणा करने पर गुणनफल इससे छोटा है, ठीक है। तो बाईस है हमारे पास, इधर रख ले, देख लेते हैं, ये बाईस है, बाईस के आगे अगर हम रख लेते हैं तीन दो ना छः चार ज़्यादा हो जाएगा, दो रख लेते हैं। ये चार, ये चार और ये चार। अगर पाँच रखते हैं तो पाँच दूना दस हो तो ज़्यादा हो जाएगा, चार सौ चौवालीस सही रहेगा, बिल्कुल दो। तो यहाँ कितना रख लिया हमने, दो, दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे, चार चार और चार आ जाएगा हमारे पास। ये गुणा ये जुड़ जाएगा, दो और दो कितना, ये तो चार हो गया, ये दो और ये दो, ये दो सौ चौबीस आ गया। और दो सौ बाईस को गुणा किया था दो से तो दो चार सौ चौवालीस आ गया। ये देखिए, फिर <coughs> घटाएंगे, हाँ छः में से चार गया कितना आ गया, दो आ गया, पाँच में से चार गया एक आ गया, पाँच में चार गया एक आ गया। अब ये पूरा जोड़ा उतरेगा भाई पच्चीस वाला, ध्यान रखना, ये पच्चीस। अब आपको ग्यारह हज़ार दो सौ पच्चीस में भाग देना है, किसका, संशोधित भाजक का। अब देखो यहाँ पाँच दिखाई दे रहा है तो निश्चित रूप से यहाँ पाँच होगा, क्योंकि लास्ट की डिजिट आने वाली है हमारे पास। यहाँ पाँच आ जाएगी, ये लीजिए पाँच, ये पाँच गुणा करके देख लीजिए, पचम पच्चीस, पच्चीस का कितना होता है, पाँच होता है, पाँच चौक बीस और दो कितना हो गया, बाईस, बाईस के दो हासिल के वापस दो, पाँच दो दस और दो बारह, बारह के दो हासिल का एक, पाँच दो दस और एक ग्यारह, ये लीजिए आगे वही संख्या नीचे, शेषफल क्या आ गया, ज़ीरो। और हमारे पास ये भागफल क्या आ गया, ग्यारह सौ पच्चीस, यानी बारह पैंसठ बासठ और पाँच, इसका जो वर्गमूल है हमारे पास वो ग्यारह सौ पच्चीस निकल कर आ जाएगा और यही इस क्वेश्चन का भी आंसर निकल कर आ जाएगा। अब देखो सवाल भले ही बड़ा था लेकिन इसका मेथड बहुत आसान और इजी था। अगर आपको ये सवाल समझ में आ रहा है तो एक लाइक ठोक दीजिए, ठीक है, वीडियो को लाइक कर लीजिए, अंगूठा थंब कर लीजिए बिल्कुल, और अपने यार दोस्तों में जितना भी हो सके इसको शेयर कीजिए ताकि वो भी इस मेथड को बढ़िया तरीके से समझ सके। अगर आप अपने यार दोस्त, ठीक है, अपने फ्रेंड सर्किल में वीडियोस को शेयर करोगे तो आपका दोस्त आपको दुआएं देगा कि उसने आपकी हेल्प की या आपने उसकी हेल्प की सवालों को समझने में, बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर लाने में। हाँ, तो अगला जो क्वेश्चन है वो आठवां है हमारे पास, ये रहा पंद्रह बाईस सात सौ छप्पन, हमारे पास है पंद्रह बाईस सात सौ छप्पन, इसका वर्गमूल हमें ज्ञात करना है। मेथड वही है हमारे पास जिससे हम ज्ञात करते आ रहे हैं अभी, भाग विधि वाला, क्योंकि द्वंद्व योग विधि है वो मैं इसके जस्ट बाद में जो वीडियो आएगा उसके अंदर मैं आपको द्वंद्व योग विधि से इन्हीं संख्याओं का वर्गमूल कैसे ज्ञात किया जाएगा वो समझाऊंगा। वो मेथड बड़ा टिपिकल है, तो आप वीडियो को गौर से देखना, तभी वो मेथड आपके समझ में आएगा। वैसे मैं कोशिश करूंगा कि आपको इजी से इजी वे के अंदर मैं आपको वो समझा सकूं।
देखिए वही जोड़े बना लेंगे, एक दो तीन चार, एक ये जोड़ा, ये एक जोड़ा, ये एक जोड़ा, ये रह गया एक। तो वापस वही एक से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या क्या होगी, खुद एक ही होगी, क्योंकि एक खुद गया हमारे पास पूर्ण वर्ग संख्या, यहाँ एक रख लिया मैंने, यहाँ एक रखा, यहाँ पे एक आ गया, यहाँ एक आ गया, ये लीजिए एक रे एक, यहाँ तो कितना हो गया, दो हो गया हमारे पास, और एक में से एक गया ज़ीरो, तो ये पूरा बावन उतर जाएगा यहाँ पे, फिफ्टी टू आ गया हमारे पास। फिफ्टी टू में भाग देंगे तो वही एक बार जाएगा, एक रख लिया हमने, ये लीजिए। तो ये कितना हो गया हमारे पास, इक्कीस हो गया, इक्कीस, इक्कीस को एक से गुणा करेंगे तो इक्कीस आएगा। और एक सेकेंड, अगर हम दो रख लेते हैं, इधर देखो, अगर हम यहाँ दो रख लेते हैं तो चौवालीस आएगा, बावन से छोटा है तो दो रखेंगे, ये लीजिए। तो यहाँ तो कितना हो गया, यहाँ हमारे पास हो गया चौवालीस, ठीक है, और यहाँ दो रखा था तो ये दो आ गया हमारे पास। तो यहाँ देखो दो और दो कितना हो गया, चार, ये दो, बाईस और दो कितना, चौबीस हो गया। और इनका गुणनफल हमने यहाँ लिख ही दिया था, ये माइनस हो जाएगा यहाँ पर। हाँ, दो में से चार नहीं जाता, बारह में से चार के कितना बच जाएगा, आठ बच जाएगा, आठ आ गया हमारे पास। फिर ये पूरा जोड़ा आ जाएगा सत्ताईस, सत्ताईस लिख दिया। फिर क्या करेंगे, चौबीस के आगे कौन सी संख्या लिखें कि हमारे पास आठ सौ सत्ताईस से छोटी संख्या आ जाए, तो ये चौबीस है हमारे पास। हम्म, अगर हम तीन लिखते हैं, तीन दूना छः होगा, चार लिखते चार दूना आठ होगा, लेकिन ये बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो आप ऐसा कर लो, इसको आ, तीन तीन रख के देख लेते हैं। तीन तिया नौ होता है हमारे पास, तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, बारह का दो हासिल के एक, तीन दूना छः और एक सात, सात सौ उनतीस, कितना सात सौ उनतीस। अगर मैं यहाँ चार रख लेता हूँ तो वो क्या है, इससे बड़ी संख्या हो जाएगी हमारे पास, तो सात सौ उनतीस रख लेते हैं, ठीक है। और कितना रखना है, तीन, ये तीन, तो यहाँ भी कितना जाएगा, तीन। ये गुणनफल, इसका गुणनफल कितना है, सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस मैंने इसके जस्ट नीचे रख लिया, ये लीजिए। ओके, यहाँ उठा लेते हैं, सत्रह में से नौ गए, कितने बच गए हमारे पास, आठ बच गए। और यहाँ कुछ बचेगा क्या हमारे पास, बचेगा बिल्कुल, ये ज़ीरो बचेगा, और आठ में सात के एक आ गया, एक सौ आठ आ गया हमारे पास। और तीन और तीन कितना, ये तो छः हो गया हमारे पास, ये चार है ही और ये दो है ही हमारे पास। और यहाँ पर देखो ये सत्ताईस वाला जोड़ा हो गया था, तो अब ये छप्पन वाला जोड़ा आएगा हमारे पास, छप्पन। अब देखो यहाँ पर इकाई का अंक छः है, तो यहाँ भी हमें ऐसी संख्या रखनी है कि गुणा करने पर उसमें भी इकाई का अंक क्या आना चाहिए हमारे पास, छः ही आना चाहिए। तो बिल्कुल आसान है। और ये दो है तो, और यहाँ पे दस है तो हम चार रख लेते हैं, देखो ये चार, करके देख लो गुणा भले। चार चौक कितना हो रहा है? चार चौक होता है सोलह, सोलह का छः हासिल के एक, चार छः का चौबीस, चौबीस से कितना हो गया पच्चीस, हासिल के दो, चार चौक सोलह, सोलह और दो कितना हो गया अट्ठारह, अठारह के आठ हासिल का एक, चार दुना एक सेकेंड हासिल कितने लिए हम देखो, चार चौक सोलह, सोलह का छः हासिल के एक, चार छः का चौबीस, चौबीस हो रहा था भाई, ठीक है, चार छः के कितने हो गए चौबीस हो गए थे हमारे पास, हम्म, हाँ, चार छः का चौबीस, चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस के पाँच हासिल के दो, चार चौक सोलह, चार चौक सोलह हो रहा है हमारे पास, ध्यान रखना, सोलह और दो कितना हो गया अट्ठारह, अठारह के आठ हासिल के एक, चार दूना आठ ही हो रहा है भाई हमारे पास यहाँ पे, जबकि वहाँ हमारे पास कितना है दस। एक सेकेंड इसको दोबारा घटा के देख लो आप, ठीक है। आ, हाँ यहाँ थोड़ी मिस्टेक है, यहाँ थोड़ी मिस्टेक कर दी हमने, दोबारा देख लेंगे इसको, ठीक है, ये वाली स्टेप दोबारा देख लेंगे हम। इधर देखो सात में से नौ नहीं जाता, इजी है, देखो सात में से नौ नहीं जाता, सत्रह में से नौ हो गया, कितना बच गया हमारे पास आठ बच गया। तो इधर से यहाँ से ले ली थी ना उधर, तो कितना रह गया यहाँ पे एक रह गया, एक में से दो नहीं जाएगा तो ये भी हासिल दे देगा इसको, तो यहाँ कितना रह गया हमारे पास ग्यारह, ग्यारह में से दो गया नौ आ गए भाई, आ गया ना। देखो अब ये छप्पन, ये लीजिए, अब बैठ जाएगा हमारा जुगाड़। देखो इधर ये कितना तीन और तीन कितना हो गया था हमारे पास, ये छः हो गया था, ये चार था, ये दो था, ये हमारे पास सेम वही है। और यहाँ पर वही कितना रखेंगे चार रख लेंगे, चार रख लेंगे तो चार से मल्टीप्लाई करेंगे, चार चौक सोलह, सोलह के छः हासिल के एक, चार छः का चौबीस और एक पच्चीस हासिल के दो, चार चौक सोलह, सोलह और दो कितना हो गया अठारह, अठारह के आठ हासिल का एक, चार दूना आठ एक नौ, ये हो गया ना हमारा हिसाब किताब। देखो आ गया, शेषफल का आ गया जीरो आ गया यहाँ पर, और हमने चार का भाग दिया था तो चार लिख दिया था यहाँ पर। देखो यानी जब हमें पंद्रह बाईस, पंद्रह बाईस पिचहत्तर और छः इसका जब हम वर्गमूल ज्ञात करेंगे भाग विधि के द्वारा तो हमारे पास इसका वर्गमूल कितना आ जाएगा बारह सौ चौंतीस। अब देखिए हमने बड़ी से बड़ी संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात करना बड़ी इजी तरीके से सीख लिया है। अब इससे अगले वाले वीडियोस के अंदर में द्वंद्व योग विधि से बड़ी से बड़ी संख्याओं का वर्गमूल कैसे ज्ञात करते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगा। अगर अभी अभी तक आप लोगों ने हमारे वीडियोस को लाइक नहीं किया तो उसको लाइक कर लीजिए, और चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलिएगा, क्योंकि हम आपके लिए इस पर बहुत ही उपयोगी और यूज़फुल वीडियोस लेकर आते हैं जो आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल होते हैं, इसीलिए आपने हमारा वीडियो पूरा देखा, इसके लिए थैंक यू वेरी मच.